हेलो दोस्तों, मैं विवेक और intech India के एक नए वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में मैं दोस्तों आपको बताने वाला हूं कि आप अपने स्मार्टफोन से typing कैसे कर सकते हैं। कई बार क्या होता है कि हमें टाइपिंग करना ज़रूरी होता है और उसके लिए हमारे पास कंप्यूटर या लैपटॉप नहीं होता है, तो उस कंडीशन में आप अपने स्मार्टफोन से ही टाइपिंग कर सकते हैं। उसके लिए आपको कुछ टूल्स के ज़रूरत होता है, उसका होना ज़रूरी है, तभी आप टाइपिंग कर सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं बता दूं कि आपको जो सबसे ज़्यादा जो रिक्वायरमेंट चीज़ है वो है आपको OTG। आपको बाज़ार से एक OTG को ख़रीद लेना है। उसके बाद एक आपको keyboard चाहिए। आप कोई सा भी keyboard ले सकते हैं जिसमें एक USB type का केबल होना चाहिए और उसके बाद आपके पास एक स्मार्टफोन होना चाहिए जिसमें कि आप इन सबको कंबाइन करके आप टाइपिंग का काम चालू कर सकते हैं। और उन सब चीज़ों से भी ज़्यादा ज़रूरी आपके पास एक टाइपिंग एप्लीकेशन होना चाहिए। मेरे फ़ोन में दोस्तों यहाँ पर आपको टाइपिंग स्पीड ऐसा कुछ करके एक एप्लीकेशन है जो आपको प्ले स्टोर पर सिंपली मिल जाएगा, तो आप इसे इंस्टॉल करके आप टाइपिंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों मेरे पास जो ये OTG है, इसको मैंने जो चार्जिंग पिन होता है फ़ोन का, उसमें आपको जिस तरह से आप चार्जर को प्लग इन करते हैं उस तरह से आपको प्लग इन कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप जो USB जो होता है उसको आप अपने जो भी OTG है उसमें आपको असेंबल कर देना है। सो दोस्तों मेरा जो keyboard है हमारे mobile से कनेक्ट हो चुका है। तो आपको जब इस तरह से आप जब भी असेंबल कर दीजिएगा तो उसके बाद आपको यहाँ से कैप्स लॉक ऑन करना है और आपको यहाँ पर येलो लाइट दिखाई देगा, तो आपको समझ लेना है कि आपका जो भी keyboard है आपके फ़ोन से कनेक्ट हो चुका है। या फिर हम फ़ोन में बात करें तो आपको यहाँ पर एक साइन दिखेगा ए कर का, जो कि आपको बताएगा कि आपका जो भी keyboard है वो कनेक्ट हो चुका है फ़ोन से। तो सिंपली दोस्तों यहाँ से आपको टाइपिंग स्पीड जो एप्लीकेशन है उसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको कुछ इस तरह के सारे फीचर दिखाई देंगे। तो इसमें से आप जो लैंग्वेज आपको है, आप हिंदी, इंग्लिश, मराठी, गुजराती कोई सा भी लैंग्वेज चूज करके आप टाइपिंग कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से इंग्लिश ले लेता हूँ। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ से जो कैरेक्टर है इसमें से आपको जैसे इस पर आप जाइएगा तो आपको ABCD ऐसा कुछ करके आपको लेटर टाइप करने को मिलेगा। उसके बाद जो सेकेंड में आपको दिखा रहा है वर्ड प्रैक्टिस, उसमें आप जाइएगा तो आपको वर्ड दिया रहेगा एक एक छोटा लंबा बड़ा, तो आप उसे भी टाइप कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको सेंटेंस प्रैक्टिस है, उसके बाद आप यहाँ से टेस्ट दे सकते हैं, हिस्ट्री देख सकते हैं, आपका स्कोर कितना गया है ये सब देख सकते हैं, आप अपना प्रोफाइल बना सकते हैं। तो मैं दोस्तों यहाँ से एक वर्ड प्रैक्टिस ऑप्शन को ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद आप mobile को इस तरह से करके रख लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आप जब भी keyboard से आप जैसे कोई भी की प्रेस कीजिएगा तो आपको यहाँ दिखाई देगा। जिस तरह से जैसे मान लीजिए मैं यहाँ से अभी देखिए मेरा कैप्स लॉक ऑन है तो मैं इसे ऑफ कर देता हूँ, फिर WHICH। इसके बाद आपको स्पेस को प्रेस करना है और अगला आपको वर्ड आ जाएगा। अब जब दोस्तों आपको टाइप करना है तो आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है कि आप अपने हाथ को किस तरह से अपने जो भी keyboard है उस पर रखते हैं। तो आपका जो ये बाएं हाथ का जो उंगली होता है सबसे छोटा, उसको आपको ए पर रखना है। उसके बाद जो दूसरा उंगली होता है उसको एस पर रखना है। इस तरह से आपको चार उंगली को रखना है। उसके बाद ए जो उंगली होता है इसको जे से शुरू करके लास्ट चार तक रखना है। इसके बाद आप टाइपिंग के लिए तैयार हैं। आपको इस तरह से हैंड को रखना है कि नीचे सटे ना, और इसके बाद आप टाइप कर सकते हैं। तो मैं दोस्तों यहाँ से देखिए स्क्रीन को जला करके और यहाँ से मैं अपना टाइप शुरू कर रहा हूँ। तो मैं आपको यहाँ से जैसे 4 लिखना है तो F O और ऊपर जाके इस उंगली से आर लिखना है। फिर आपको टाइम लिखना है तो टाइम ऐसे लिख दीजिए। उसके बाद दोस्तों आप इस तरह से हर एक लेटर को टाइप कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ से वेन लिख दिया, उसके बाद द लिखना है THE। तो आप कुछ इस तरह से करके टाइप कर सकते हैं सारा चीज़ को। तो इस तरह से आप अपने टाइपिंग स्पीड को भी बढ़ा सकते हैं। टाइपिंग करते समय आपको कुछ चीज़ों को ध्यान देना है, जैसे कि आपका जो भी हाथ है, ये जो आपको keyboard पर बम्प दिखाई देता है F और J के, तो वही दो जगहों के पास ही आपका उंगली ऐसे स्थिर होना चाहिए। और आपका टाइपिंग करते समय ये सब उंगली ऊपर नीचे होना चाहिए। और जब भी आप टाइपिंग करें तो अपने जो ये जो तलवे हैं इसको आप नीचे ना रखें, आप ऊपर ऐसे रखें। इसके बाद ही आप टाइपिंग करना शुरू करें। तो दोस्तों ये सब तरीका से आप टाइपिंग कर सकते हैं किसी भी प्रोजेक्ट के लिए, किसी भी डॉक्यूमेंट के लिए आप सारा कुछ कंप्लीट कर सकते हैं। और साथ ही दोस्तों अगर आप टाइपिंग स्पीड को बेहतर करना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके बताइए, मैं अच्छा तरीका से फिर से एक वीडियो लाऊंगा जिसमें आपको बताऊंगा कि आप टाइपिंग स्पीड को बेहतर कैसे कर सकते हैं। सो दोस्तों अगर आप एक चीज़ और कि अपने mobile से माउस को भी कनेक्ट कर सकते हैं। अगर ये वीडियो देखना चाहते हैं तो आपको ऊपर आई बटन में एक वीडियो मिलेगा और मैं डिस्क्रिप्शन में भी उस वीडियो का लिंक दे देता हूँ, आप वहाँ से उस वीडियो को भी देख लीजिएगा। आप अपने माउस को भी mobile से कनेक्ट कर सकते हैं। और कुछ ऐसे सिचुएशन जैसे कि आपका टच उच नहीं काम कर रहा है तो आप उस सिचुएशन में आप अपने जो भी माउस है उससे कि आप mobile को कंट्रोल कर पाइएगा। तो दोस्तों यही था इस वीडियो में, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद। हमारे जब चैनल पर आप आए हैं पहली बार तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। जय हिंद दोस्तों, thank you.